हेलो एवरीवन, पिछले क्लास जैसे कि फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ईवीएस का क्लास हम लोग किए थे ना, ईवीएस और उसका कंटेंट सेवन फरवरी 2023 का यहाँ भी आप लोग देख सकते हैं। तो नेक्स्ट आज हम लोग करेंगे इसी का, Hindi का करेंगे ना, Hindi का करेंगे। इसका गद्यांश, काव्यांश और इसका पैडागोजी है, और English का हम लोग पैडागोजी करेंगे, है ना। तो हम लोग क्वेश्चन इसका देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, वायुमंडल में प्राणों को संकट में डालने वाली विषैली हवाएं कौन फैला रहा है? तो कौन फैला रहा है फ्रेंड्स, हम लोग को नहीं पता है, इसलिए हम लोग जाएंगे अब पैसेज की ओर। आजकल बड़े बड़े कल कारखानों, देखिए यहाँ पे आ गया कल कारखानों और कहाँ पे उद्योगशालाएं है ना फ्रेंड्स, कारखानों में और उद्योगशालाएं तो अपनी धुआं उगलती चिमनियों से वायुमंडल में प्राण घातक जहरीली हवाएं क्या कर रही है, प्रसारित कर रही है, है ना। इन उद्योगशालाओं और कारखानाओं में प्रयुक्त होने वाला पानी अनेक प्रकार के जहरीले रसायनों से युक्त अवशेष के रूप में क्या है, नदियों में बेहिचक उड़ेला जा रहा है, है ना। रसायनों जो भी है जहरीला रसायन फ्रेंड्स, वो सभी चीज़ों को क्या है, नदियों में बेहिचक हम लोग क्या कर रहे हैं, उसमें डाल रहे हैं, जो नदियों के प्राकृतिक जल को अपेय बना रहा है, मतलब पीने लायक नहीं रहा जा रहा है ना। अपेय हम लोग बन, पेय मीन्स पीना और अपेय मीन्स नहीं पीना, जिसे हम लोग पी नहीं सकते हैं, है ना, तो वैसा बना रहा है। इसके अलावा सड़कों पर दौलतें, है ना, वाहन, उनका धुआं और जहरीली गैस, सड़क में भी हम लोग देखते हैं फ्रेंड्स, वहाँ पे भी जो सड़क वाहन चलते हैं सड़क पर, है ना, तो उनसे क्या धुआं निकलती है, जो क्या होता है बेहद जहरीली गैसों से बनता है ना, भी इस प्रदूषण में अपना क्या अंशदान कर रहा है। इस चौतरफा आक्रमण से मानव सभ्यता का बच पाना क्या एक कठिन कार्य लग रहा है, क्योंकि प्राण वायु के अभाव में जीवन के संभव रहने की कल्पना भी नहीं की जा सकती है ना फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देख सकते हैं उसके बिना हम लोग जी वायु के, है ना, हम लोग रह सकते हैं जीवन, बिल्कुल भी नहीं। तो हमें इसलिए क्या करना है, हमें उन्हें दूषित होने से कम से कम रोक तो नहीं पाएंगे, लेकिन हम लोग उसे कम करने का जरूर प्रयास कर सकते हैं।
जैसे कि फ्रेंड्स पहले अभी भी हम लोग है ना क्या कर, अभी हम लोग पेट्रोल का हम लोग क्या वाहन सब चलता है ना पेट्रोल से, लेकिन अब से जो है ऐसा निकाल दिया है कि अब जो है स्कूटी गाड़ी सारा कुछ क्या होगा इलेक्ट्रिक से वो चलेगा, है ना। और उसका जो है स्पीड जो है वो भी क्या है कम में रहेगा। और एक बात फ्रेंड्स है ना, प्लेलिस्ट आप लोग को बन गया था, ये मैं रोज़ आप लोगों को बोलती हूँ ना, जो लोग भी नहीं सुने होंगे तो जो भी नए कैंडिडेट होंगे वो लोग प्लेलिस्ट में जाके चेक करेंगे, है ना, और वहाँ पे देखेंगे। आप लोग को कहीं भी इधर उधर भटक खोजने की ज़रूरत नहीं है ना, आप लोग को प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वहाँ पे सारा वीडियो डाला हुआ है एक एक करके से सभी का, वो भी अलग अलग है ना, और सभी लोग है ना शेयर करेंगे ना, ताकि हम लोग जल्द से जल्द लाइव सेशन शुरू कर सकें। शेयर अपने घर परिवार जितना भी हो सकता है फ्रेंड्स सभी के फ़ोन लेंगे और उनमें क्या करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब करें करने की कोशिश करेंगे, है ना, तभी हम लोग जल्द से जल्द क्या है लाइव सेशन शुरू कर पाएंगे। तो इसका हम लोग देखते हैं फ्रेंड्स, वायुमंडल में प्राणों को संकट में डालने वाली विषैली हवाएं कौन फैला रहा है? तो कौन फैला रहा है फ्रेंड्स, यहाँ हम लोग देख चुके हैं कि बड़े-बड़े जो है कल कारखाने और उद्योगशालाएं, है ना, कारखानों की चिमनियाँ, बिल्कुल सही है। कारखानों की नालियाँ, नालियाँ वहाँ पे नहीं है फ्रेंड्स, है ना। हमें एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना है पैसेज में, जो पैसेज में पूछा गया है बस वही हमको जवाब देना है। नालियाँ के बारे में वहाँ पे था नहीं। बड़े-बड़े कल के कारखाने ये भी हैं। और क्या है, कारखाने और प्रयोगशालाएं, प्रयोगशालाएं नहीं है फ्रेंड्स, उद्योगशालाएं है ना, बड़े-बड़े कल के कारखाने, कल के, तो यहाँ भी है, लेकिन हम लोग का जो है हो जाएगा कारखानों की चिमनियाँ, उन्हीं से क्या हो रही है, विषैली हवाएं फैल रही है वायुमंडल में, है ना। यहाँ पे देख सकते हैं चिमनियों से, चिमनियों से है ना, जो कारखाने होते हैं उन लोगों की चिमनियों से। Option number one is a right answer. Next question, गद्यांश के आधार पर नदियों के जल को प्रदूषित कर रहा है, कौन कर रहा है फ्रेंड? हम लोग एक बार पढ़ चुके हैं, इसी तरह से आप लोग को भी वहाँ पे करना है, पढ़ लेना है एक बार, है ना। और क्वेश्चन पहले आप लोग पढ़िएगा, उसके बाद पैसेज पढ़िएगा, उसके बाद आप लोग को को हमेशा के लिए बैठा के रखना है उस पैसेज को, जब तक कि आप लोगों का सारा क्वेश्चन कंप्लीट ना हो जाए Hindi का, है ना, Hindi का जो गद्यांश है उसका। काव्यांश में तो आपको काव्यांश को दिमाग में रखना पड़ेगा ना।
तो इसी तरह से आप लोग भी कीजिएगा। अब हम लोग को दिमाग में आ चुका है, आप लोग को भी दिमाग में आ चुका होगा। अब हम लोग यहाँ पढ़ते हैं। गद्यांश के आधार पर नदियों के जल को प्रदूषित कर रहा है, गद्यांश के अनुसार, है ना फ्रेंड्स, नदियों के जल को प्रदूषित कौन कर रहा है, देखते हैं। कारखानों से निकलने वाली जहरीली वायु, कारखानों से निकलने वाला धुआं, घरों से निकलने वाला अपशिष्ट पदार्थ, या फिर कारखानों से निकलने वाले रसायन युक्त पानी। बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, वहाँ पे क्या नदियों में जो है रसायन, कारखानों से जो निकलने वाला है रसायन, है ना, वो रसायन युक्त पानी वो क्या है नदियों में जाके मिला दिया जा रहा है और वहाँ का जो पानी क्या हो रहा है, प्रदूषित हो रहा है ना। तो option number four is the right answer. Next question, इनमें से कौन सा वायु प्रदूषण का कारक नहीं है? तो यहाँ कौन सा कारक नहीं है फ्रेंड्स, देखते हैं। वाहन, वाहन तो है, है ना, उद्योग भी है, कारखाने भी हैं, लेकिन विद्यालय नहीं है। और यहाँ पे नेगेटिव ही पूछा है फ्रेंड्स, है ना, तो नेगेटिव का भाई नेगेटिव, विद्यालय से किसी भी प्रकार का प्रदूषण निकलता है, बिल्कुल नहीं फ्रेंड्स, है ना। तो option number four is the right answer, है ना। यहाँ पे चूंकि नेगेटिव पूछा है तो नेगेटिव का भाई negative, option number four is the right answer. Next question, प्राण वायु के अभाव में जीवन के संभव रहने की कल्पना भी नहीं की जा सकती। बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, हम लोग जो है वायु के बिना, है ना, वायु के बिना हम लोग जो है जीवन नहीं रह, जीवित नहीं रह सकते, है ना। वाक्य में रेखांकित पद के स्थान पर प्रयुक्त किया जा सकता है, क्या किया जा सकता है, देखते हैं हम लोग। अभावपूर्ण, जी नहीं, हाँ, अनुपस्थित, है ना, अनुपस्थित, यहाँ पे अभाव जो है यहाँ पे फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं जहाँ पे अंडरलाइन किया गया है ना, तो इसके जगह पे हम लोग और क्या वर्ड जो है यूज कर सकते हैं। तो प्राण वायु में अभाव या फिर अनुपस्थिति, अभाव या अनुपस्थिति बात देखिए, तो उसके जगह पे हम लोग अनुपस्थिति का भी यूज कर सकते हैं, है ना। और अति सह्यता ये तो हम लोग यूज नहीं कर सकते, अभावग्रस्त ये भी नहीं कर सकते ना। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, अनुपस्थिति को हम लोग इसमें यूज कर सकते हैं अभाव के जगह पे, है ना। तो option number two is the right answer. Next question friends, गद्यांश के आधार पर चौतरफा आक्रमण से मानव सभ्यता का बचना क्या है, असंभव है। वाक्य से तात्पर्य है क्या है, देखते हैं हम लोग।
शत्रुओं द्वारा किए जा रहे आक्रमणों से मानव का अस्तित्व संकट में है। यहाँ पे शत्रु का तो बात ही नहीं हुआ, यहाँ पे क्या हो रहा है, वायु और कारखाना सबसे रिलेटेड है, है ना। तो यहाँ पे शत्रु तो यहाँ पे कोई है नहीं। वायुमंडल के प्रदूषित होने से मानव का अस्तित्व क्या है, संकट में है। बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। पड़ोसी देश द्वारा किए जा रहे आक्रमणों में से मानव सभ्यता संकट में। जी नहीं, यहाँ पे आक्रमण का बात ही नहीं हो रहा है ना, यहाँ पे वायुमंडल का बात हो रहा है। अनेक रोगों के कारण मानव सभ्यता पर संकट छाया हुआ, ये भी नहीं है। Option number two is a right answer. Next question, बड़े बड़े शब्द युग्म है, है ना। तो बड़े बड़े क्या हो रहा है फ्रेंड्स, कौन सा हो जाएगा शब्द आप लोग पढ़े ही होंगे, ग्रामर आ चुका है ना। शब्द आप लोगों से पढ़ने के लिए बोले, पुनरुक्त शब्द, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द या फिर सार्थक और निरर्थक शब्द। यहाँ पे सार्थक और निरर्थक तो है नहीं फ्रेंड्स, बा उल्टा पुल्टा तो है नहीं, जैसे कि रात का दिन, इस तरह का सार्थक निरर्थक तो है नहीं, ना ही पर्यायवाची यहाँ पूछा है, ना ही ये विलोम है। बड़े बड़े विलोम अगर बड़े होता तो यहाँ पे छोटे होता, तब यहाँ जाके विलोम होता। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, पुनरुक्त शब्द है, क्योंकि ये बार बार पुन पुनर् ये हो रहा है ना, मतलब बार बार ये यूज किया जा रहा है। पुनरुक्त शब्द से ही हम लोग कहते हैं बार बार जो यूज हो। जैसे कि यहाँ पे बड़े बड़े छोटे छोटे इस तरह का रहेगा तो वो क्या होता है, पुनरुक्त शब्द। Option number one is a right answer. Next question, चौतरफा में समास का भेद भेद है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे समास का भी पूछ चुका है ना। समास हम लोग किसे कहते हैं ये आप लोग को पता ही होगा, है ना। मैं आप लोगों से बार बार बोलती थी किसी ये व्याकरण आप लोग आप लोग जो है पढ़ लीजिएगा, है ना। कुछ आप लोगों को भी मेहनत करना पड़ेगा, सारा चीज हम पे ही डिपेंड रहने से नहीं ना होगा फ्रेंड्स, है ना। तो आप लोग भी कुछ कुछ कीजिए। ये तो मैं बता ही चुकी हूँ, समास पढ़ लेना आप लोगों को, अलंकार पढ़ लेना आप लोगों को, है ना। पर्यायवाची पढ़ लीजिएगा, है ना, पर्यायवाची पढ़ लीजिएगा आप लोग थोड़ा बहुत, है ना। और संज्ञा सर्वनाम जो भी मतलब कि व्याकरण से रिलेटेड है, छोटा छोटा ऊपर ऊपर से आप लोग पढ़ लीजिएगा, है ना। संज्ञा हो गया, सर्वनाम हो गया, क्रिया हो गया, विशेषण हो गया, ये सारा कुछ, ठीक है, आदि आदि, ये सारे आप लोग ऊपर ऊपर से पढ़ लीजिएगा।
तो यहाँ पे चौतरफा, चौतरफा जिसमें यहाँ पे क्या हो रहा है, नंबर, नंबर यहाँ पे क्या हो रहा है, शो हो रहा है ना फ्रेंड्स, जैसे संख्या यहाँ पे शो हो रहा है। तो द्वंद्व समास में क्या होता था कि रात दिन, रात दिन इस तरह का होता था द्वंद्व समास, है ना। तो द्वंद्व समास तो है नहीं, संख्या जिसमें आएगा उसको हम लोग कहेंगे द्विगु समास। द्विगु समास आप लोग को पहचानने का तरीका आप जान ही गए, जैसे कि चौतरफा जो चारों तरफ हो, जिस भी मतलब पहला वर्ड जो है, है ना, जैसे कि यहाँ पे चार है, चौ है मतलब चौतरफा है, मतलब चारों तरफ से अगर संख्या अगर फर्स्ट में बोध हो रहा है तो उसको हम लोग बोलेंगे द्विगु समास, है ना। तत्पुरुष समास आप लोग तो जानते हैं, जो छह होता है उसका, है ना, कर्म ने का ऐसे करके है वो वाला, तो यहाँ पे है नहीं उसका। बहुव्रीहि समास ये भी इसमें नहीं है। तो option number two is the right answer. Next question, बेहिचक, बेहिचक शब्द है, कौन सा शब्द है फ्रेंड्स? शब्द पूछ रहा है, तत्सम शब्द है या फिर तद्भव है या फिर आगत है या फिर देशज है। तो तत्सम शब्द नहीं है फ्रेंड्स, बेहिचक नहीं, तद्भव है, वो क्या है, आगत शब्द है ना, और क्या है, देशज भी नहीं है। Option number third is the right answer, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसारित शब्द में प्रत्यय है। प्रसारित शब्द में प्रत्यय कौन सा है? प्रत्यय, उपसर्ग और प्रत्यय के भी बारे में बताया था फ्रेंड्स, आप लोग उसको भी पढ़ लीजिएगा, है ना। उपसर्ग, उपसर्ग और प्रत्यय, है ना, आप लोग पढ़ लीजिएगा, दोनों ही इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पे प्रत्यय पूछ रहा है तो प्रत्यय कौन सा होगा? प्र जी नहीं, रहित, रीत भी नहीं, क्या हो जाएगा? इत, तभी वो जाके हुआ प्रसारित। यहाँ पे जो पीछे साइड लगता है ना और कोई नया शब्द का निर्माण करता है उसको हम लोग कहेंगे प्रत्यय शब्द। तभी नहीं होगा। Option number third is the right answer. Next question, यहाँ पे आप लोगों का गद्यांश जो है फ्रेंड्स खत्म हो चुका है ना। अब हम लोग करेंगे काव्यांश, कविता। कविता में किसे संबोधित किया गया है? तो किसे किया गया है फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए हम लोग पढ़ते हैं, कोई व्यक्ति विशेष नहीं तेरा अपना, है ना। यहाँ पे बोल रहा है फ्रेंड्स कि कोई भी व्यक्ति जो है आप तुम्हारा जो है पर्सनल नहीं है ना, विशेष नहीं है। और क्या बोल रहा है, जो यह समझे हाय देखता हुआ सपना। और अगर जो भी ये चीज समझ रहा है कि कोई व्यक्ति आपके लिए विशेष है तो वो क्या कर रहा है, वो एक प्रकार का सपना देख रहा है, ठीक।
तुझको सारे जीवन एक से ही प्यार है। और क्या कर्मों के फल मात्र यहाँ न्यारे न्यारे हैं। हे मातृभूमि के बारे में यहाँ हो रहा है, हे मातृभूमि तेरे निकट सबका सम संबंध है, जो भेद मानता वह अहो लोचन युक्त भी अंध है, है ना। तो यहाँ पे आप लोग समझ चुके हैं कविता क्या कहना चाह रहा है। तो यहाँ पूछा है कविता में किसे संबोधित किया गया है, तो किसे किया गया है फ्रेंड्स? समस्त जीवों को, बिल्कुल नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जीव तो है नहीं, यहाँ पे क्या मातृभूमि के बारे में कहा जा रहा है। मातृभूमि को लोगों को नहीं और नहीं न्यारों को, यहाँ पे मातृभूमि की बात हो रही है ना। तो option number two is the right answer. Next question, कवि ने किसी नासमझी पर क्या दुख व्यक्त किया है? कवि ने किस नासमझी पर दुख व्यक्त किया है फ्रेंड्स? मातृभूमि द्वारा लोगों में भेद करने को मानना, बिल्कुल सही है। मातृभूमि द्वारा लोगों में भेद करने को, जी नहीं। मातृभूमि द्वारा सभी से नजदीकी रिश्ता बनाना, ये भी वहाँ पे नहीं है। मातृभूमि द्वारा अलग अलग फल देना, ये भी नहीं। वहाँ पे क्या है फ्रेंड्स? मातृभूमि द्वारा लोगों में भेद करने को मानना, वहाँ पे वही हो रहा है, है ना, कि किसी को भी अपना नहीं मानना है ना। Option number one is the right answer. Next question, कोई व्यक्ति विशेष नहीं तेरा, फिर से ये आ गया ना। क्या है इसका क्वेश्चन फ्रेंड्स? मातृभूमि की किस विशेषता की ओर संकेत किया गया है, है ना। तो यहाँ पे किस ओर संकेत किया गया है हम लोग देखते हैं। सभी को अपना नाम मानना, है ना, ये उस पे संकेत किया गया है, या फिर सभी को समान फल देना, ये भी वहां पे नहीं है ना। सभी पर क्या समान उपकार करना चाहिए है ना, है ना। वही क्या है उसका विशेषता की ओर, उसी की विशेषता की ओर संकेत कर रहा है। सारे जीव को स्वप्न दिखाना, ये भी नहीं। Option number third is a right answer. Next question friends, सभी प्राणियों को उनके कार्यों के अनुसार क्या करना चाहिए? हमें उनसे भेदभाव करना चाहिए। भेदभावपूर्ण व्यवहार मिलता है अगर प्राणियों के उनके कार्यों के अनुसार वो, वो जिस तरह का भी कार्य करता है तो उसे क्या भेदभावपूर्ण व्यवहार मिलता है? बिल्कुल नहीं। भेदभाव मिलता है जिन्हें अलग अलग जीव मिलते हैं, जिन्हें उनसे क्या मिलता है? अलग अलग परिणाम मिलते हैं। वो जैसा कार्य करेगा, है ना, कार्य करेगा उसे वैसा क्या मिलेगा? परिणाम मिलेगा, है ना।
या फिर हम लोग इसे बोल सकते हैं फल मिलेगा, है ना। तो option number four is the right answer. Next question, लोचन युक्त से तात्पर्य है। लोचन युक्त यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, लोचन यहाँ पे क्या था, जो भेद मानता है अगर, है ना, वह अहो क्या हो रहा है, लोचन युक्त भी अंध है, है ना। ये यहाँ पे बोल रहा है लोचन युक्त भी अंध है। लोचन युक्त का मतलब क्या होता है, जो लालच करते हैं, बिल्कुल नहीं, जो क्या है देख सकते हैं। लोचन यानी क्या होता है फ्रेंड्स, लोचन मतलब देखना होता है ना, देखना होता है। लोचन मीन्स जो क्या होता है, देख, देखना, ये नहीं देखना होता है ना, जो क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं, उसे हम लोग लोचन युक्त कहते हैं। जो साहसी है जी नहीं, जो शक्तिशाली है जी नहीं। Option number two is the right answer. Next question, विशेषण शब्द नहीं है, तो विशेषण कौन, कौन नहीं है फ्रेंड्स, प्यारे, प्यारे आपका विशेषण, प्यारे आपका विशेषण है, सम भी है, न्यारे भी है। संबंध आपका विशेषण नहीं, क्योंकि यहाँ पे विशेषता नहीं दर्शा रहा है ना। विशेषण क्या होता है फ्रेंड्स, जिसमें कोई संज्ञा या सर्वनाम का क्या होता है, विशेषता को बताता है ना, तो उसे हम लोग विशेषण, लेकिन संबंध यहाँ पे किसी का विशेषता नहीं बता रहा है, तो ये क्या है, रॉन्ग है, है ना। तो और यहाँ पे क्या पूछा है, नेगेटिव, तो नेगेटिव का भाई क्या होगा, नेगेटिव, है ना। Option number four is the right answer. Next question देखिए फ्रेंड्स, खत्म हो गया। अब हम लोग काव्यांश, गद्य, गद्यांश सब खत्म हो गया, पंद्रह क्वेश्चन। अब हम लोग करेंगे इसका पेडागोजी क्वेश्चन, है ना। भारत में विद्यालयी शिक्षा के संदर्भ में बहुभाषावाद के लिए कौन सा कथन सही है? पहला है, बहुभाषावाद का प्रयोग भाषा और विषयों के शिक्षण अधिगम के लिए एक संसाधन के रूप में होना चाहिए, है ना। दूसरा है, बहुभाषिक कक्षाओं का यह उद्देश्य है कि सभी विद्यार्थी जहां तक संभव हो अधिक से अधिक क्या करे, भाषाएं को सीख सके, है ना। वो यहाँ पे बोल रहा है, तो यहाँ पे बहुभाषा का ये उद्देश्य नहीं है, है ना। सही है लेकिन उतना ही नहीं है, है ना। अब देखते हैं नेक्स्ट, बहुभाषिक कक्षा में प्रत्येक विद्यार्थी को अंग्रेजी सीखने चाहिए और अंग्रेजी माध्यम के विद्यालय में पढ़ना चाहिए। ऐसा कोई बात नहीं कि हमें सिर्फ अंग्रेजी सीखनी चाहिए सभी को और अंग्रेजी में माध्यम में ही पढ़ना चाहिए, है ना।
नेक्स्ट है, बहुभाषी कक्षा में प्रत्येक बच्चे को मातृभाषा से शुरू करते हुए Hindi फिर अंग्रेजी, इस तरह से तीनों भाषाएं सीखने चाहिए। लेकिन यहाँ पे जो है सबसे सही कथन है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर वन, है ना। Option number one is a right answer. Next question, भाषा शिक्षण के किस उपागम में समूची पाठ्य सामग्री के अर्थ पर ध्यान दिया जाता है बजाय कि एक एक शब्द के अर्थ पर? पहला है विभिन्न दर्शनग्राही उपागम, समग्र भाषा उपागम जो क्या है सबसे बेटर होता है, और क्या है संरचनात्मक उपागम, संप्रेषणात्मक उपागम। तो यहाँ पे ये बिल्कुल नहीं होगा। क्या होगा, सभी को हमें क्या करना चाहिए, समग्र भाषा उपागम प्रदान करनी चाहिए, है ना। Option number two is the right answer. Next question, वाक समुदाय। वाक समुदाय लोगों का वह समूह है जो, कौन सा समूह है हम लोग देखते हैं, विशिष्ट उद्देश्यों के लिए भाषा के विशिष्ट प्रकार में बात करते हैं। ऐसा कोई ये नहीं है, है ना, कि वो विशिष्ट प्रकार से बात करेंगे तभी वो क्या है वाक समुदाय कहलाएगा। भाषा के प्रयोग के संदर्भ में एक समान मानकों का प्रयोग करते हैं, बिल्कुल सही है। हमें क्या करना चाहिए, एक समा एक समान मानकों का प्रयोग करना चाहिए। और क्या है, जिनके एक समान वाक विकार हैं, ये भी नहीं हुआ। एक समान भाषा का शिक्षण करते हैं, ये भी नहीं। Option number two is a right answer. Next question, कक्षा पाँच के अध्यापिका अपने विद्यार्थियों को कहानी सुनाते समय, है ना, रचनावादी उपागम का प्रयोग करती है, उसे अपनी कक्षा में किस युक्ति का अनुसरण नहीं करना चाहिए? तो किसका नहीं करना चाहिए फ्रेंड्स, हम लोग देखते हैं। पहला है कहानी की थीम से संबंधित विद्यार्थी शिक्षार्थियों के पूर्व ज्ञान का सारा सहारा लेना चाहिए, है ना। तो बिल्कुल सही है ये। हमें क्या करना चाहिए, पूर्व ज्ञान एकोमोडेशन हमें लेना ही चाहिए, पूर्व ज्ञान का सहारा, तो बिल्कुल सही है। कहानी के अंत का अनुमान लगाने के अवसर देने चाहिए, ये भी सही है। हमें क्या हुआ उसका जो है, जो भी कहानी वो सुनाया है ना, तो अंत में उसका क्या रिजल्ट आया, तो उसका भी अनुमान हमें लगाने के लिए अवसर प्रदान करनी चाहिए, है ना। कहानी को कंठस्थ करके कक्षा में वर्णन करना चाहिए, हमें उसे रटना नहीं है कभी भी फ्रेंड्स, है ना। रोट मेमोराइजेशन हमेशा के लिए इसे हटा दिया गया है ना।
फोर्थ, कहानी के पात्र पर विमर्श विमर्श करने के मौके देने चाहिए, भी सही है, हमें मौके देने ही चाहिए वाद विवाद के लिए, है ना। तो कौन सा नेग यहाँ पे पूछा है फ्रेंड्स, देखिए नेगेटिव पूछा, नेगेटिव का भाई क्या होगा, नेगेटिव, है ना। तो option number third is the right answer. Next question, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा अर्जन के दौरान आरंभिक शब्द त्रुटि का अतिशय रूप से विस्तार का उदाहरण है? पहला है बच्चे उड़ती हुई सभी चिड़ियों को गौरैया कहते हैं। बच्चे जो है उड़ती हुई सभी चिड़ियों को गौरैया कहते हैं, तो बिल्कुल सही है। बच्चे प्रवाह के साथ नहीं बोल पाते, वैसा उन्हें नहीं बोलना है। बच्चे किसी बात को अभिव्यक्त करने के लिए केवल मुख्य शब्द का सहारा लेते हैं, जैसे माँ सेब खाती है। केवल वैसे भी जहाँ पे आ जाएगा फ्रेंड्स, मैं बोली हूँ कि उसे हम लोग को काटा ही मारना है। चौथा है बच्चा अपनी बोली गई बातों को दोहराते हैं, हमें दोहराने के लिए, इमिटेशन करने के लिए नहीं बोलना है ना। कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर वन इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा शिक्षण शिक्षण के किसी किस उपागम के अर्थ के प्रति समझ बनाने की जगह क्या है, वाक्यों के प्रतिरूपों को याद करने पर बल दिया जाता है। तो याद किसमें होता है फ्रेंड्स, याद करने पर जिसमें बल दिया जाता है, व्याकरण, व्याकरण अनुवाद विधि पर जी नहीं, संप्रेषणात्मक उपागम पे इसमें भी नहीं, प्रत्यक्ष विधि में भी नहीं, किसमें, संरचनात्मक उपागम, है ना। इसमें हम लोग क्या करते हैं, याद करने पर बल देते हैं उसको, किसको, प्रतिरूपों को, है ना। Option number four is a right answer. Next question, गहन पठन क्या है, है ना। गहन पठन मीन्स गहरा पठन कर रहा है, तो वो क्या है, सरसरी तौर पर पठन करना, उसे हम लोग गहन बोलेंगे? बिल्कुल नहीं। जो क्या करेगा, गंभीर तरीके से करेगा पठन, उसे को हम लोग क्या बोलेंगे, गहन पठन। पठन से पूर्व जी नहीं, सामूहिक पठन ये भी नहीं। तो हम लोग क्या गहन पठन हम लोग उसे कहेंगे जो क्या है, गह गंभीर तरीके से जिसे पठन किया जाएगा ना, पढ़ा जाएगा, उसे हम लोग गहन पठन बोलेंगे ना। Option number two is the right answer. Next question, निम्नलिखित में से कौन सा डिस्थ्रेसिया का लक्षण है फ्रेंड्स? यहाँ पे देख सकते हैं डिस्थ्रेसिया का लक्षण कौन सा है, देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, ये वाला हमेशा आ रहा है ना, डिस डिसलेक्सिया, डिस्थ्रेसिया, डिस्कैलकुलिया, ये सारे ही आते ही रहते हैं। लेखन में कठिनाई होती है उसे हम लोग कहते हैं डिसग्राफिया कहते हैं फ्रेंड्स, है ना। तो ये बिल्कुल भी नहीं होगा, यहाँ पूछा है डिस्थ्रेसिया। ध्वनि वर्णन या शब्द को दोहराव या फिर लंबी ताल में बोलना, ये भी नहीं है। मांसपेशियों में क्या होती है, मांसपेशियों की कमजोरी के कारण ध्वनि निक, निकालने में जीभ और होंठ के समन्वय में क्या होती है, जिसमें जीभ और होंठ का समन्वय में कठिनाइयां होती हैं, उसे कहते हैं डिस्थ्रेसिया, डिसेबिलिटी, है ना। क्या कहते हैं फ्रेंड्स, डिस्थ्रेसिया, डिस्थ्रेसिया अभिलक्षण कहते हैं ना, डिस्थ्रेसिया हम लोग इसी को कहेंगे जिसमें जीभ और होंठ का समन्वय में कठिनाई होती हो, है ना। तो ये बिल्कुल सही। और क्या, जिन शब्दों को बच्चे सुनते व पढ़ते हैं उन उन्हें समझने में कठिनाई होती है, उसको नहीं बोलेंगे। Option number two is the right answer. Option number third friends, two बोल दिया, option number third is the right answer. Next question, निम्नलिखित में से कौन सा पठन का उपकौशल नहीं है? तो कौन सा नहीं है फ्रेंड्स? संबद्धता स्थापित करना ये है, अनुमान लगाना भी, अंतःक्रिया करना नहीं है, विश्लेषण करना भी है। तो यहाँ पे क्या पूछा है, नेगेटिव पूछा, नेगेटिव का भाई नेगेटिव होता है ना। Option number third is a right answer. Next question, पठन के बारे में निम्नलिखित कथन पढ़कर सही विकल्प का चयन करें। पहला है, पठन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें पाठ्य सामग्री से सूचनाएं और ज्ञान अर्थ निर्माण के साथ साथ क्या है, ग्रहण किया जाता है, है ना फ्रेंड्स। और बी में क्या है, डिकोडिंग लिखे हुए शब्दों को सही तरह से उच्चारित करने के लिए अक्षरों के नमूनों के ज्ञान के साथ साथ अक्षर ध्वनि संबंध के ज्ञान का इस्तेमाल करने की क्षमता है, है ना। तो क्या है फ्रेंड्स, ये तो बिल्कुल सही है ना, लेकिन जो ये वाला है साथ साथ अक्षर ध्वनि संबंध के ज्ञान का इस्तेमाल करने की क्षमता, ये वाला रॉन्ग है आपका, है ना। तो क्या है, पहला और पहला सही है, दूसरा गलत है। ए और बी दोनों सही है, बिल्कुल नहीं। ए सही है लेकिन बी गलत है, बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। बी सही है लेकिन ए गलत है, नहीं। ए और बी दोनों गलत है, जी नहीं। वहाँ पे क्या है, ए सही और बी गलत है। Option number two is a right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा दो की अध्यापिका अपनी कक्षा में मुद्रित समृद्ध परिवेश का सृजन करना चाहती है ना, तो वह जो है निम्नलिखित में से कौन सा कार्य करवा सकती है? तो हम लोग देखते हैं दीवार पर उपयुक्त ऊंचाई पर कहानी और पोस्टर लगाना, बिल्कुल सही है, वो कर सकती है समृद्ध परिवेश का सृजन करने के लिए। अब क्या बच्चों को कहानी सुनाना, इसमें नहीं आएगा। कक्षा के दीवार को सजाने के लिए दीवार पर फूल और पशुओं के चित्र चिपकाने से हमारा सृजनात्मक नहीं हो जाएगा। मुद्रित लिपि के अनुसार बच्चों को लिखने के लिए कहना, ये भी नहीं होगा। Option number one is a right answer, है ना। हमें क्या करनी चाहिए? मुद्रित समृद्धि परिवेश के लिए दीवार पर उपयुक्त ऊंचाई पर कहानी और पोस्टर लगानी चाहिए ना। Option number one is the right answer. Next question, नीचे भाषा कौशलों के विकास के लिए कुछ गतिविधियां दी गई हैं, निम्नलिखित में से कौन सी श्रवण कौशल के विकास के लिए प्रयुक्त की जा सकती है? पहला है अध्यापक कहानी में आए पात्रों की भौतिक आकृतियों का वर्णन करने और उनका चित्र बनाने के लिए कह सकते हैं, तो ये बिल्कुल सही है, है ना। श्रवण कौशल के लिए जिन्हें भी क्या है श्रवण कौशल के विकास के विकास करना है ना, श्रवण मतलब जो सुनने के लिए विकास करना है, तो हमें उन्हें क्या करनी चाहिए? अध्यापक कहानी में आए पात्रों की भौतिक आकृतियों का वर्णन करने और उनका चित्र बनाने के लिए कह सकती है, तो ये बिल्कुल सही है श्रवण कौशल के लिए, है ना। बच्चों को कहानी पढ़ने के लिए कहा जाए, ये नहीं, ये भी है ठीक, लेकिन उतना ये नहीं है। बच्चों को याद रखने, है ना, योग्य घटना सुनाने के लिए कहा जाए, ऐसा कोई कुछ नहीं है, है ना। बच्चों को अपने से पढ़ी गई कहानी प्रस्तुत करने के लिए कहा जाए, जी नहीं। Option number one is a right answer, सबसे बेस्ट है option number one. Next question, मनुष्य भाषा उसी प्रकार से सीखते हैं जिस तरह से वयस्क के अनुकरण व पुनर्बलन के माध्यम से अन्य दूसरे कौशल व क्षमता। भाषा अर्जन का यह विचार किससे संबंधित है, है ना। पहला है संज्ञानात्मक उपागम से, जी नहीं, पुनर्बलन का उससे संबंधित नहीं है। प्राकृतिक उपागम से भी नहीं, ये किससे है? भाषा अर्जन का वह विचार किससे है? व्यवहारवाद से, है ना।
सामाजिक सांस्कृतिक उपागम, ये भी नहीं होगा। Option number third is the right answer. Next question friends, Noam Chomsky का आ गया। देखिए नॉम चॉम्स्की ने, इससे फ्रेंड्स देख सकते हैं आ ही जाता है दो तीन नंबर का भी आपको पेडागोजी में भी पूछेगा, है ना, सीडीपी में उसमें भी पूछेगा, Hindi का भी पेडागोजी में पूछेगा, English में भी पूछेगा, मैथ्स में भी पूछेगा, ईवीएस में भी, सब में पूछता है। तो आप जान सकते हैं, हो सकता है तो पाँच नंबर का भी आ जाए, है ना। चॉम्स्की का, नॉम चॉम्स्की ने यह विचार दिया था कि मनुष्य जो है सहजात भाषिक क्षमता के साथ क्या है, पैदा होते हैं। बिल्कुल सही है, नॉम चॉम्स्की जी ने ही दिया था कि बच्चे जो है क्या होते हैं, सहजात भाषिक क्षमताओं के साथ ही वो क्या होते हैं, पैदा होते हैं। और इन्होंने ही दिया है फ्रेंड्स एल ए डी, है ना, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस, इसका आप लोग याद रखिएगा। इस क्षमता को किसकी उपस्थिति में परिवेश से जुड़े मौखिक निवेश से समाना समा, समर्थित होने की जरूरत है। तो किससे है? भाषा अर्जन उपकरण, बिल्कुल सही है। भाषा अधिगम उपकरण, व्याकरण अर्जन उपकरण, अधिगम भाषा उपकरण। जी नहीं, क्या होना चाहिए हमें? भाषा अर्जन उपकरण इन्होंने दिया है, किन्होंने? नॉम चॉम्स्की ने, है ना। Option number one is a right answer, भाषा अर्जन उपकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, Hindi का पेडागोजी का, है ना। बच्चों को अवकाश, गृह कार्य, जब भी बच्चों को छुट्टी मिलती है ना, अवकाश मिलती है, तो उन्हें क्या गृह कार्य के रूप में अपनी रुचि की कोई क्या है दस कहानियां पढ़ने के लिए कहा जाता है, ठीक। इस तरह से उन्हें क्या करने के लिए प्रोत्साहित किया जा रहा है, तो वो क्या कर रहा है, गहन पठन में वो डूब जा रहा है, बिल्कुल नहीं, वो क्या कर रहा है, विस्तृत पठन कर रहा है ना फ्रेंड्स। वो क्या कर रहा है, पूर्ण रूप से पूरा विस्तार से वो पढ़ रहा है, है ना। उन्हें अगर किसी को भी अगर उन्हें क्या मनपसंद कहानी पढ़ने के लिए दिया जाए तो वो क्या करता है, पूरा पढ़ता है विस्तृत रूप में, है ना। सरसरी तौर पर पठन बिल्कुल नहीं, वो सरसरी तौर पे वो नहीं पढ़ेगा। अगर उस कहानी को पसंद करता है तो वो पूरा डीपली पढ़ेगा, है ना। बारीकी से पठन हम लोग नहीं बोलेंगे, हम लोग क्या बोलेंगे, विस्तृत पठन। Option number two is the right answer. तो यहाँ पे ख़त्म हो चुका है फ्रेंड्स, है ना। अब हम लोग English का करेंगे पेडागोजी, इसका आप लोग गद्यांश कर लीजिएगा, है ना।
बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, है ना। नेक्स्ट हम लोग करते हैं <clears throat> इसका सीडीपी। पहला नंबर है children start out as clean slate, है ना, कि बच्चों को हमें कभी भी क्या करना, क्लीन स्लेट के रूप में नहीं देखना है ना। वो क्या होते हैं, हमेशा वो मातृभाषा को लेके आते हैं, ना कि पूरा खाली दिमाग, है ना। वो क्या करते हैं, जब भी विद्यालय में आते हैं तो वो मातृभाषा को लेके आते हैं। And language learning is printed of linguistic habit on this clean slate. This idea is supported by, तो इसको किसने कहा था कि क्लीन स्लेट के रूप में आते हैं? पियाजे जी ने? बिल्कुल नहीं। वाइगोत्स्की जी ने भी नहीं, ना ही चॉम्स्की। वो किसने बोले थे? स्किनर ने। इसलिए क्या हुआ, बाद में जो है स्किनर को भी हटा दिया गया इनसे, है ना। <coughs> तो option number four is a right answer. Which one of the parameters is not important for assessing paragraph writing, है ना। पहला है टॉपिक सेंटेंस, सपोर्टिंग डिटेल्स, ये बिल्कुल सही है, मैं सपोर्ट करना चाहिए डिटेल, गुड हैंड राइटिंग से इसका पैराग्राफ का कोई मतलब नहीं है ना। कोहरेंस भी होनी चाहिए। और, और यहाँ पे क्या है, नेगेटिव पूछा है फ्रेंड्स, तो नेगेटिव का भाई negative. Option number third is the right answer. Next question, for dealing with difficult words in the text, a language teacher first converts the word into mother tongue and then ask the student to memorize it. She is using, हम लोग किसमें इसे यूज करते हैं, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड। जो मेमोराइज करने का होता है फ्रेंड्स, हम लोग बार बार उसको मेमोराइज करते हैं, तो वो कौन सा होता है, जी टी एम भी हम लोग बोलेंगे इसे, है ना। जो क्या होता है, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड। ग्रामर में ही हम लोग जनरली क्या करते हैं, उसको बार बार याद करते हैं, है ना। <coughs> डायरेक्ट मेथड में तो नहीं, स्ट्रक्चरल अप्रोच नहीं, और ना ही communicative approach. Option number one is the right answer. Next question, the three stage of phonological awareness. तो थ्री स्टेज वो कौन कौन सी है, सिलेबस, फिर वर्ड्स, फिर सेंटेंस, बिल्कुल सही है। साउंड, पिच, टोन, जी नहीं। और क्या है, सिलेबस, रैम्स और फोनेम्स, ये भी नहीं। डेप्थ, स्पीड और राइम्स, ये भी नहीं है ना। तो कौन सा है वो थ्री स्टेज, पहले आता है सिलेबस, फिर वर्ड्स आएगा, फिर क्या आएगा, सेंटेंस, है ना। तो option number one is a right answer. Next question.
और teacher gave a worksheet, है ना, ये जो टीचर है, एक टीचर है, वो क्या करते हैं, वर्कशीट देते हैं to the student based on the summary of the chapter. Read and dropped every fifth word from it. She asked them to fill the missing words. What is this test known as? तो कौन सा टेस्ट है friends? Cloze test, filling, fill in the test है, बिल्कुल नहीं। कंप्लीट द समरी, ये भी नहीं, और ना ही राइटिंग टेस्ट। तो कौन सा है? क्लोज टेस्ट है ना। Option number 1 is a right answer. Which of the following statement is not true for reading? तो कौन सा नहीं है? Reading is sounding outward and decoding, है ना, तो ये reading is sounding outwards and decoding, ये नहीं होगा। रीडिंग इज क्या होना चाहिए? कंस्ट्रक्टिव होनी चाहिए। Reading is the ability to read, process and understanding the text, बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। हम जब भी रीडिंग करेंगे तो वो क्या है, एबिलिटी टू रीड के साथ और प्रोसेस और समझ के साथ, है ना, तो ये भी बिल्कुल सही है। Reading is the ability to understand the meaning the author, authors is trying to convey, ये भी बिल्कुल सही है। हमें समझ के साथ ही करना चाहिए, हमें क्या नहीं करना चाहिए, sound out words and decode, है ना। ऑप्शन, और यहाँ क्या पूछे, नेगेटिव का है, negative. Option number 1 is the right answer. Next question, a language teacher gives a task to identify adjective used for the main character in the story to her fifth grades. This reading activity is intensive reading, extensive reading, skimming reading, collaborative reading. Fifth graders में क्या स्कीमिंग में होता है, ना ही एक्सटेंसिव, वो क्या होता है, इंटेंसिव रीडिंग होता है ना। Option number 1 is the right answer. Next question, which of the following statement is true for enhancing pronunciation skill in children? Question mark. पहला है students should practice pronunciation so that they sound exactly the like na-, native speakers. <coughs> और क्या है, students should be made to repeat words many time in a, in a day. हमें रिपीट पे हमें ज़्यादा ध्यान नहीं देना, हमें क्या कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए ना। तीसरा है students should be help to be इंटेलिजिबिलिटी है ना, प्रोनाउंसिएशन बिल्कुल सही, हमें हेल्प करनी चाहिए प्रोनाउंसिएशन के लिए। और क्या है, teacher should conduct pronunciation drill के साथ हमें नहीं करना, ड्रिल वाला रोट मेमोराइजेशन ये हो गया ना friends. Make them pronounce like native speaker, बिल्कुल नहीं, रॉन्ग है ऑप्शन नंबर, ये भी रॉन्ग है। Option number third is a right answer. Next question, in a language class students are asked to write how they celebrate their birthday, है ना। Then they are asked to exchange their writing with their partner and give feedback. This type of assessment is, तो सबसे बेटर असेसमेंट कौन सा होता है फ्रेंड्स? समेटिव नहीं, फॉर्मेटिव होना चाहिए। ग्रुप असेसमेंट है, पीयर असेसमेंट होनी चाहिए। सेल्फ असेसमेंट भी होनी चाहिए, बेटर है सबसे, लेकिन इस क्वेश्चन के अनुसार जो है पीयर असेसमेंट होगा, है ना, क्योंकि यहाँ पे स्टूडेंट्स पूरा सभी को कोलैबोरेट करके ये बोल रहा है ना पार्टनर के साथ, इसलिए यहाँ पे पीयर असेसमेंट होगा। Option number third is a right answer. Next question, which of the following is true for dialect and accent? पहला है accent relates to the actual language used and dialect refers to their way that language is spoken. दूसरा है accent refers to colloquial word and phrases that often reflect identity and dialect refers to the way the language is spoken. ये भी नहीं होगा। Direct relate to the actual language से हमें क्या करना चाहिए, डायरेक्ट रिलेट करनी चाहिए। And accent refers to the way that language is spoken, बिल्कुल सही बोल रहा है friends. Dialect refers to colloquial words and phrases that often reflect, identify, and accent refers to the technical vocabulary to help people क्या articulate and experience events and concepts in specialized context. ये भी नहीं होगा, है ना। यहाँ पे सबसे बेटर जो दिया हुआ है फ्रेंड्स है ना, option number third, option number third is a right answer. Next question, a teacher can make her student effective speakers by.
पहला है asking them to narrate the story which they have memorised. हमें मेमोराइज्ड पे ध्यान नहीं देना है ना रोट पे। Making them learn few sentence they need to use during social interaction, ये भी सही है, लेकिन और देखते हैं providing opportunity to express themselves in class, बिल्कुल सही। उन्हें क्या है, प्रोवाइडिंग करनी चाहिए, अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए एक्सप्रेस के लिए, है ना, क्लास में। और क्या है, making them learn and speak the paragraphs they need to reproduce during term and exam, जी नहीं, है ना। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही है। Next question, in preparing a fourth class to take a stand standardize, वही है मानकीकृत, है ना, standardize reading test, the test the teacher is the best advised to. पहला है tell the children the test is very important and they should do the best then they can, है ना। टेस्ट जो है वेरी इंपॉर्टेंट ये नहीं है, मतलब है लेकिन उतना ये नहीं है। अब देखते हैं coach the below grade level, सबसे नीचे लेवल का reader, as the rest of the class will do well anyway. और क्या, give the learner practicing in answering question similar to the type that will appear on the test. बिल्कुल हम हमें क्या करना चाहिए फिर, सिमिलर क्वेश्चन आंसर को क्या प्रैक्टिस करनी चाहिए इसमें, स्टैंडर्डाइज रीडिंग में यही होता है ना, कि हमें एक ही तरह के क्वेश्चन लेना है और उसे हमें प्रैक्टिस करना है। अब क्या है, डिटो की answer from a previous test and allow the learners to answer them, ये भी नहीं। Option number third is a right answer. Next question, in a class students are asked to compile, है ना, portfolios of their written work for summative assessment. Example, choosing their best 6 pieces of writing. This type of assessment, तो ये किस प्रकार का असेसमेंट है फ्रेंड्स, ऑफ नो यूज, ये इसका असेसमेंट, ये इस प्रकार का असेसमेंट नहीं है। सम्मेटिव यहाँ पे बोल रहा है ना, ये क्या है, स्टूडेंट फ्रेंडली है, टीचर सेंटर्ड नहीं है और ना ही नॉट एन असेसमेंट है। तो, तो ये कौन सा असेसमेंट है friends, students friendly assessment. Option number 2 is the right answer.
Next question, given below and are two statements about language learning. Read the statement and choose the correct option, है ना। तो कौन सा है हम लोग देखते हैं। An individual can learn a language at any age but it is erase eraser to do so at a younger age, बिल्कुल सही है। Language can be learned through exposure, ये भी सही है, है ना, दोनों ही सही है friends. Both A and B are true, बिल्कुल सही है, दोनों सही है। A is true but B is false, जी नहीं। B is true but A is false, जी नहीं। Both A and B are false, जी नहीं। वहाँ पे क्या है, दोनों ही सही है ना। Option number 1 is the right answer. Next question, during a writing activities in class teacher asked a student to brainstorm on the theme of writing given to them. This is a strategy for blanks, है ना, stage of the writing process. तो कौन सा है इसका देखते हैं। प्रीव्यू राइटिंग, रिव्यू, रिव्यूइंग नहीं है, ड्राफ्टिंग भी नहीं है, पब्लिशिंग भी नहीं है, है ना। वहाँ पे क्या है, previewing stage of the writing process. तो 1 इसका बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, उसमें प्रीव्यू ये कर रहा है ना। Option number 1 is a right answer. तो यहाँ पे आपका सारा खत्म हो जाता है फ्रेंड्स 7 फरवरी का भी। अब हम लोग सीधा जनवरी का क्वेश्चन में चलेंगे, ये इतना ही तक था, है ना। तो आप लोग अब बताइए फ्रेंड्स, है ना, फिफ्टी फोर्टी फाइव क्वेश्चन हुआ है ना, उसमें से आप लोग कितना आप लोग कर पा रहे हैं, सारे लोग यहाँ पे कमेंट करके जवाब देंगे। और अपने घर में, है ना, आस पड़ोस जितने भी होंगे सभी में आप लोग शेयर कीजिएगा, है ना, वीडियो को। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आज हम लोग इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट डे अब हम लोग नेक्स्ट ये करेंगे जनवरी का क्वेश्चन हम लोग करेंगे। तो जिनको समझ में ना आई हो फ्रेंड्स, है ना, वो लोग हमें कमेंट में करके पूछ लेंगे। थैंक यू फ्रेंड्स, आज का इतना ही। Thank you.